Hello Everyone, Welcome back to my YouTube channel, Online Info में आपका सौगत है आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा ITI NCBT का रिजल्ट कैसे देखेंगे तो दोस्तों वीडियो को skip नहीं करना है, पूरा वीडियो ध्यान से देखना है ताकि आपको पूरी जानकारी step by step मिल सकें सबसे पहले हम अपना Chrome Browser open कर लेंगे जिसमें सर्च करेंगे NCBT MIS अगेन NCBT MIS पर क्लिक करेंगे इसके बाद verification में जाएंगे और mark sheet verification पर क्लिक करेंगे इसके बाद role number और registration number में हम अपना role number डालेंगे एक्जाम सिस्टम में जिनका एक्जाम सेमेस्टर वाइज होता है वो सेमेस्टर सेलेक्ट कर लेंगे जिनका annual वाइज होता है वो annual सेलेक्ट कर लेंगे हमारा सेमेस्टर वाइज होता है तो हम सेमेस्टर सेलेक्ट कर लेंगे सेमेश्टर में जिस सेमेश्टर का हमें रिजल्ट देखना है हम उस सेमेश्टर को सेलेक्ट कर लेंगे मुझे थर्ड सेमेश्टर का रिजल्ट देखना है तो हम थर्ड सेमेश्टर को सेलेक्ट कर लेंगे और सर्च पर किलिक कर देंगे यह हमारा थर्ड सेमिस्टर का रिजल्ट आ चुका है तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि इस तरीके से आपको ITINCBT का रिजल्ट देखना समझ आ गया होगा अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक एंड सस्क्राइब करना न भूले थैंक यू